हेलो फ्रेंड्स, मेथी के पराठे किसको नहीं पसंद? मुझे तो बहुत पसंद है। मैं तो सर्दी आने का इंतज़ार करती हूँ कि कब सर्दी आए और मेथी आए और मैं मेथी के पराठे बनाऊँ। हमारे घर में तो सबको पसंद है, आप लोगों को भी बहुत पसंद होंगे। तो चलिए आज हम बनाते हैं मेथी के स्वादिष्ट पराठे। ऐसे पराठे आपने पहले नहीं खाए होंगे कभी। चलिए बनाना शुरू करते हैं। आप देख रहे हैं ये हरी हरी मे, मेथी, ये मैंने साफ करके अच्छे से और धो ली है। ये लगभग 250 ग्राम मेथी है। इसको मैंने बिल्कुल जड़ से ख़त्म नहीं करा है, इसके पत्ते पत्ते नहीं निकाले हैं, मैंने इसकी डंडियाँ भी निकाली हैं क्योंकि डंडियाँ भी काफ़ी मुलायम होती हैं। ये देखिए आराम से टूट रही हैं। तो इस तरीके से हमने ये मेथी साफ़ करके धो ली है अच्छे से। अब हमें इसे बारीक बारीक काटना है, तो चलिए बारीक बारीक काट लेते हैं। फ्रेंड्स, हमने मेथी को बारीक बारीक काट लिया है बिल्कुल। अब इसको तो रखते हैं साइड में और चलिए आटा लगाने की तैयारी करते हैं। फ्रेंड्स, हमने परात में दो कप आटा ले लिया है। हमने अपनी मेथी के अकॉर्डिंग ही आटा लिया है क्योंकि हमारी 250 ग्राम मेथी है तो लगभग 250 ग्राम ही आटा होना चाहिए। अब हम इसमें अपनी मेथी डाल देंगे। अब हमें मिलाने हैं इसमें कुछ मसाले, तो मसाले निकाल लेते हैं। मेथी डालने के बाद सबसे पहले डालेंगे हम आधी चम्मच हल्दी। हल्दी से कलर बहुत अच्छा आएगा। आधी चम्मच लाल मिर्च, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधी चम्मच नमक, एक चौथाई चम्मच हींग, ये आधी चम्मच अजवाइन है जिसको हम क्रश करके डालेंगे, आधी चम्मच से थोड़ा कम चाट मसाला। ये हमने ले लिया है पाँच कली है लहसुन की और एक इंच अदरक का टुकड़ा जिसको हमने कूट लिया है अच्छे तरीके से, इसको भी डाल देते हैं। इससे इसमें फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा, टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। अगर कोई नहीं खाता हो तो ना भी डाल। ये दो हरी मिर्ची हैं जिनको हमने बारीक बारीक काट लिया है, ये भी डाल देते हैं।
और ये सब सारे मसालों के डालने के बाद में इसको बिना पानी के ही सबसे पहले हमें ऐसे ही मिक्स कर लेना है, क्योंकि मेथी में भी पानी होता है थोड़ा बहुत तो वो आटे में मिक्स होगा। तब हम थोड़ा थोड़ा करके पानी डाल के एक आटा गूँथ लेंगे। मुलायम सा, ना ज़्यादा सख्त हो और ना ज़्यादा ढीला हो। सब चीज़ें अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। अब हमने सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसमें थोड़ा थोड़ा हम पानी डालेंगे, बिल्कुल थोड़ा थोड़ा इस तरीके से, और धीरे धीरे करके एक आटा तैयार कर लेंगे। फ्रेंड्स, हमारा आटा गूँथ कर तैयार है। अब इस पर थोड़ा सा हमें आधी चम्मच के करीब घी लेना है और इस पर लगाकर इसको एक बार और मथ लेना है। अच्छे से मसलने के बाद में आटा तैयार है। अब इसे सिर्फ़ 10 मिनट के लिए हमें ढककर रख देना है। उसके बाद हम इसके पराठे बनाएँगे। चलिए फ्रेंड्स, बनाना शुरू करते हैं पराठा। अपने आटे में से आटा तोड़ लेंगे थोड़ा, लोई बनाकर पराठे की शेप देंगे। इस तरीके से पलोथन लगा लगाकर पूरा बेल लेंगे, क्योंकि हमें इसका तिकोना पराठा बनाना है। थोड़ा ऑयल लगाएँगे। एक बार फोल्ड करने के बाद एक बार और कर लेंगे। वापस पलोथन लगाएँगे और फिर से बेल लेंगे।
पराठा बिल्कुल तैयार है। चलिए गैस पर रखते हैं तवा, गरम कर लेते हैं। फ्रेंड्स, तवा गरम हो चुका है। अब इस पे अपना पराठा डाल देते हैं। पराठे को एक बार पलटने के बाद अब इस पर हमें ऑयल लगाना है। अच्छी तरीके से लगाने के बाद हम इसको पलट देंगे और दूसरी साइड भी अच्छे से ऑयल लगा देंगे। वापस फिर से पलट देते हैं और अच्छे से दबा दबा कर सेक लेते हैं। आँच हमें बिल्कुल सिम ही रखनी है। एक बार तवा गर्म होना चाहिए, उसके बाद फिर हम आँच को कम कर सकते हैं। पराठा सिक चुका है, अब इसको उतार लेते हैं और इसी तरीके से दूसरा पराठा भी डाल देंगे। और इसे भी उतार लेते हैं। ये भी सिक चुका है।
लीजिए फ्रेंड्स, हमारे स्वादिष्ट मेथी के पराठे बनकर तैयार हैं। बहुत ही टेस्टी बने हैं। आप भी इस तरीके से अपने घर में बनाइए, आपको भी बहुत पसंद आएँगे। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो, मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको सबसे पहले मेरी वीडियो दिखाई दे। धन्यवाद।